नमस्कार दोस्तों, आज की नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मेरा नाम है रविंदर। दोस्तों आज को हम बात करेंगे Airtel mnp process के बारे में। दोस्तों यदि आप एक एयरटेल के नए रिटेलर हैं या आप एक एयरटेल के पुराने रिटेलर हैं, दोस्तों आप एयरटेल मित्र एप्लीकेशन से ई केवाईसी प्रोसेस द्वारा किसी भी कंपनी का सिम एयरटेल में पोर्ट कैसे करोगे, तो दोस्तों चलिए वीडियो में बने रहें, अंत तक जरूर देखें। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और मुझे comment करके दोस्तों जरूर बताना कि आज का ये पूरा का पूरा वीडियो आपको कैसा लगा है। और दोस्तों यदि आपने अभी तक मुझे Facebook पेज पर फॉलो नहीं किया है तो लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप लिंक पर क्लिक करके चले जाइए हमारे Facebook पेज पर और आप हमारे पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। तो लॉगिन करते हैं हम अपना एयरटेल मित्र एप्लीकेशन, दिखाते हैं आपको फुल प्रोसेस इस वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों लॉगिन कर लिया है एयरटेल मित्रा एप्लीकेशन। तो यहाँ पर सबसे पहले हमको प्रीपेड डिजिटल एक्टिवेशन वाले ऑप्शन पर एक बार टैप करें। इसके बाद डॉक्यूमेंट टाइप पर हमको क्लिक करना है और यहाँ पर सेलेक्ट करना है हमको आधार कार्ड ऊपर वाला यूआईडी कार्ड आधार कार्ड पर। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आधार बेस्ड बायोमेट्रिक वाले ऑप्शन पर हम एक बार क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमारे सामने अगला पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा वेट करें और दोस्तों यहाँ पर एक यहाँ पर एक राइट क्लिक करें और नीचे की तरफ स्क्रॉल करें और यहाँ पर कस्टमर का आधार नंबर हम दर्ज करेंगे। तो यहाँ पर हम एंटर करते हैं कस्टमर का आधार नंबर और इसके बाद दोस्तों हमको करना क्या है कि यहाँ पर आधार नंबर डालने के बाद यहाँ पर क्लिक करना है बायोमेट्रिक डिवाइस को, जो भी आपके पास डिवाइस है उसको मोबाइल से अटैच कर लेना है और उसके ऊपर यहाँ पर क्लिक करके और यहाँ पर कस्टमर का अपने डिवाइस के ऊपर अंगूठा टिकवाना है। तो यहाँ पर हम कस्टमर का अंगूठा अपनी डिवाइस के ऊपर टिकवा देते हैं। तो यहाँ पर ओके हो चुका है, प्रोसेसिंग चलिए, थोड़ा सा इंतजार करेंगे हम। यहाँ पर दोस्तों आपको पाँच से सात सेकंड भी लग सकते हैं। इसके बाद हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर हमको क्लिक करके कस्टमर का बैक कैमरे से फ़ोटो लेना होगा और फोटो लेते समय एक चीज़ का खास ध्यान रखें कि बैकग्राउंड वाइट होना चाहिए। तो यहाँ पर हमने फ़ोटो ले लिया है कस्टमर का। इसके बाद दोस्तों हमको जो है करना क्या है कि यहाँ पर हमको कस्टमर का नाम दिख जाएगा, उनके हस्बैंड पिता का नाम, अल्टरनेट मोबाइल नंबर और नो के ऑप्शन पर यहाँ पर हमको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों अब आती है सिम डिटेल भरने की बारी। तो दोस्तों यहाँ पर Mnp वाले ऑप्शन पर एक बार टैप करेंगे। इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके पोर्ट कोड का फोटो लेना है, जिस मोबाइल से पोर्ट कोड मारा गया हो पोर्ट कोड वाले मैसेज को ओपन करें और यहाँ से हम उसका फोटो यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं सही तरीके से। तो दोस्तों यहाँ पर जो है थोड़ा सा ध्यान रखें कि फोटो जो है एकदम थोड़ा क्लियर होना चाहिए। इसके बाद डन के ऑप्शन पर टैप करेंगे, नहीं लिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर हम जो है दो तीन बार इस प्रोसेस को करके देखते हैं और इसके बाद आसानी से हम फोटो ले लेते हैं, क्योंकि दोस्तों कीपैड मोबाइल में थोड़ा फोटो सही तरीके से नहीं आ पाता है। तो दोस्तों यहाँ पर फोटो ले लिया गया है, हम थोड़ा सा इंतजार करेंगे, प्रोसेसिंग चल रही है। और उसके बाद दोस्तों हमको जो है नीचे वाला जो ऑप्शन है हमको इसको जो है फिल करना होगा। फिर से हम एक बार ट्राई करते हैं।
फोटो ले लिया गया है। इसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर दर्ज करें जिसे पोर्ट कर रहे हैं एयरटेल के अंदर, यहाँ पर वही डालें और यहाँ पर प्रीपेड सेलेक्ट करें, प्रीपेड। उसके बाद यहाँ पर पोर्ट कोड डालें और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जिस डेट में पोर्ट कोड मारा गया है वो एंटर करें। जैसे आज मारा गया तो आज की तारीख, आज का महीना, और यहाँ पर सिम नंबर की बारी आती है। तो दोस्तों अब मैं इसको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर हम सिम स्कैन कर लेंगे जो भी हमारे पास एयरटेल की ब्लैंक सिम कार्ड है, और इसके बाद यहाँ से हम एफ आर सी सेलेक्ट कर देते हैं। यहाँ पर क्लिक करते हैं कि किन का है, होम मेकर है तो होम मेकर, सेल्फ एम्प्लॉय, यहाँ जीमेल डाल सकते हैं। यदि जीमेल है तो यहाँ पर क्लिक करके हमको वन कर लेना है, और यहाँ पर क्लिक करके दोस्तों हमको इनके पास दूसरा नंबर जियो का, यानी कि जियो का है। इसके बाद अब नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर एक राइट क्लिक करना है दोस्तों हमको, यहाँ पर कुछ नहीं करना है, यहाँ पर राइट क्लिक करना है एक। अब इसके बाद हम फिर से नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे प्यार से। अब हमको यहाँ पर फिर से एक राइट क्लिक करना होगा, नीचे यहाँ पर एक राइट क्लिक कर देते हैं। अब इसके बाद फिर से हम नीचे की तरफ स्क्रॉल कर देते हैं इसको प्यार से। अब यहाँ पर दोस्तों आता है रिटेलर का नंबर, यहाँ पर क्लिक करके जो स्कैनर का ऑप्शन दिख रहा है अंगूठे का, यहाँ पर क्लिक करके अब रिटेलर को अपना अंगूठा डिवाइस के ऊपर लगाना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों हमने अपना अंगूठा लगा दिया है। अब इसके बाद दोस्तों हो, तो होता क्या है कि नीचे की तरफ फिर स्क्रॉल करेंगे, हमको नीचे सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपकी Mnp सफलतापूर्वक हो चुकी है। बस खाली यहाँ पर अपना पिन डालकर आप रिचार्ज कर दें, जो भी आप एफ आर सी सेलेक्ट करना चाहते हैं रिचार्ज कर दें, और नहीं करना चाहते तो आप स्किप वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा, आप इसी प्रकार से किसी भी कंपनी का सिम एयरटेल कंपनी में पोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें, चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करते हैं। मैं लेता हूँ इजाज़त, मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।